Hello and welcome back to study time only. दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आपका Study time only की न्यू सीरीज। आज 01JUNE 2020 है और हम डिस्कस करने वाले हैं the Hindu के सभी important news current affairs with the help of hand written notes. तो hand WRITTEN NOTES की मदद से हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे सभी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, कौन से आर्टिकल्स आज हमारे एग्जाम के परस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट हैं ये डिस्कस करेंगे। देखिए ये जो वीक है मंडे टू सैटरडे जो रहेगा, सैटरडे संडे तक रहेगा, इसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है ये वीक, क्योंकि इस वीक के अंदर मैं हर दिन क्या करूंगा कि आपको editorial में से कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा कि किस तरीके से editorial को आपको पढ़ना चाहिए, क्योंकि क्या होता है कि थोड़ा-थोड़ा क्या रहता है editorial डिफर होता है हर एक दिन का, तो वो चीज़ हम डिस्कस करेंगे कि editorial को किस तरीके से पढ़ना चाहिए। और आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स एक अपनी छोटी सी कॉपी बना लीजिए जिसके अंदर आप नोट डाउन करते हुए चलेंगे, जो आप कोट कर सकते हैं जब भी आप आंसर राइटिंग लिख रहे हो। तो, तो देखिए जनरली क्या होता है, कभी वीकली में एक आर्टिकल या दो आर्टिकल मैक्स टू मैक्स ऐसे आते हैं जो बहुत अच्छे ऐसे पॉइंट होते हैं जिनको हम अपने डायरेक्टली एज it is उठा के आंसर राइटिंग में पुट कर सकते हैं। तो उसको मैं आज आ, आपको बताऊंगा कि वो कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो आपको इस तरीके से मेंशन करना चाहिए। और अब उसको तो आपको बिल्कुल रट लेना चाहिए, जैसे कोटेशन जैसे आप याद कर लेते हैं उस तरीके से आपको वो पॉइंट्स वो चीज़ें को याद कर लेना चाहिए। इस तरीके से आप एक लिस्ट बनाते हुए चलेंगे जहां आप देखेंगे कि 2 से 3 महीने के अंदर आपके पास एक बहुत अच्छा मटेरियल जो होगा, बहुत अच्छे लिस्ट जो होगी तैयार हो जाएगी। अब कोई भी डायमेंशन का आंसर हो जाएगा। फॉर एग्जांपल मैं दूं, अगर एग्रीकल्चर से रिलेटेड है तो हम एग्रीकल्चर से रिलेटेड यहाँ पे क्या करेंगे, 5 से 6 कोटेशन और 5 6 से 6 दो वर्डिक्ट हैं जो लोगों ने कहा है, बहुत इंपॉर्टेंट जो लोग हैं, साथ में उनका नाम कोट करते हुए आप मेंशन कर सकते हैं। तो ये आपके आंसर में एक क्वालिटी दिखाएगा और ये दिखाएगा कि इस बंदे के अंदर मतलब इसने काफ़ी अच्छा जागरूक होकर चीज़ों को पढ़ा है, समझा है। और तब देखिए जनरली आप सिंपल से नॉर्मल कंटेक्स्ट लिख के आ जाएंगे तो उसमें आपको नंबर तो मिलेगा, लेकिन जो नंबर आपको आधा नंबर और एक नंबर चुराना है वो वहां से हो पाएगा। तो इसलिए ये बनाऊंगा मैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन रहने वाला है, लास्ट तक आपको इसको देखना है। सभी इंपॉर्टेंट चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। अगर आपको इसकी पीडीएफ या पीपीटी चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप को जरूर से ज्वाइन के लिए, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए Study time only आपको सर्च करना होगा। देखिए पहला आर्टिकल यहाँ पे, stay more vigilant than ever against COVID nineteen threat Modi. तो यहाँ पे ये आप लोगों ने सुना ही होगा मोदी जी का ये जो, uh, भाषण था, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें इन्होंने बताया यार, कॉम्प्रिहेंसिव डाटा, कितना हमें ज़्यादा और ज़्यादा रहना होगा, मतलब, अ, ऐसा नहीं कि आप निश्चिंत हो जाइए अगर लॉकडाउन 5 आया है, लॉकडाउन 5 के अंदर बहुत सारी चीज़ें जो हैं छूट दी जा रही थी, तो इस, इसका मतलब ये नहीं कि आप एकदम तरीके से बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए और बिना मास्क लगाए बाहर जाइए। तो इन सारी चीज़ों का ख्याल आपको रखना होगा, जनरल से चीज़ें हैं।
यहाँ पे आप देखिए amendment of new map tabled in new Nepal parliament. तो यहाँ मैं आपको अच्छे से दिखा देता हूँ ये वाला, तो ये आप एक बार देख सकते हैं। Amendment of a new map tabled in Nepal parliament. तो नेपाल पार्लियामेंट के अंदर जो न्यू मैप, अ, र-, अ, रिलीज किया था नेपाल गवर्नमेंट के द्वारा, तो वो उसे अमेंडमेंट के थ्रू लेके आया गया है। उसके अंदर अब अमेंडमेंट होगा, उसको बहुत सारी चीज़ें। तो यहाँ पे थोड़ा सा कंसर्न दिखाया जा रहा है इंडिया के, इंडिया से कि इंडिया इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। तो यही सारी चीज़ें जब ये पास हो जाएगा तब इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, और बाकी हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ, तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे, अ, बात करेंगे। तो जनरली ये सारी चीज़ें थी। अब इसके अंदर यहाँ पे intolerance against judiciary is growing. यहाँ पे देखिए क्या बात की जा रही है, अ, जुडिशियरी के प्रति जो इंटॉलरेंस है इसकी बात की जा रही है। अब देखिए यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं ये, अ, कौन है, जस्टिस संजय किशन कौल। तो ये सुप्रीम कोर्ट के जज हैं। इन्होंने बोला है कि देखिए किस तरीके से अभी रिसेंटली आप लोग जानते होंगे कि लेबर लॉ कई स्टेट्स के अंदर सस्पेंड कर दिए गए हैं, तो उसके रिगार्डिंग बहुत लोगों ने पिटीशन डाली। जब पिटीशन डाली तो ऐसा कहा गया कि जुडिशरी उसे एक्सेप्ट नहीं कर रही है और वहाँ पे जुडिशरी वर्क नहीं कर रही है, एग्जीक्यूटिव वहाँ पे कुछ भी करे जा रहे हैं, तो एग्जीक्यूटिव के रोल को वहाँ पे देख नहीं रही है। तो एक तरीके से यहाँ पे इन्होंने बताया, स्टैंड लिया है और इन्होंने ये बोला है कि देखिए criticism is allow, criticism is also information, but boundaries need to be made, or if such criticism become a part of misinformation, this is not good for the system. इन्होंने बताया है कि criticism is good, criticism अच्छी चीज़ है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं हर एक क्रिटिसिज्म को, हर एक चीज़ को अपने दायरे में रख के काम करना होता है। कि आप किसी भी चीज़ को इस तरीके से क्रिटिसाइज मत कीजिए कि आप ये कहने लग गए कि जुडिशियरी अपना रोल अच्छे से नहीं निभा रही है, वो तो बस एग्जीक्यूटिव जो जो कर रही है वो उसको फैसले को मान रही है। तो ये सारी चीज़ें भी यहाँ पे इन्होंने बताया है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, सबका एक रोल जो है डिफाइन किया गया है। हम जुडिशरी जो है एग्जीक्यूटिव के पास जाके उसका रोल नहीं छीन सकती, वो जो रोल कर रही है वो अपने उन, उनको अपना रोल करना चाहिए। तो इस तरीके से जुडिशरी सोचती है। उन्होंने बताया कि boundaries need to be made if such criticism become a part of misinformation. तो इस तरीके से कुछ क्रिटिसिज्म ऐसे होते हैं जो मिस इन्फॉर्मेशन काम करती है, मिसगाइड करती है लोगों को, तो ये जो है सिस्टम के लिए गुड नहीं है, ये एनार्की को बढ़ावा दे सकती है। यही सारी चीज़ें ये बता रहे हैं इसके अंदर। तो ये बहुत अच्छी पॉइंट्स है जिसको आप जो है मेंशन कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे SpaceX spacecraft successfully docks with ISS. तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन आईएसएस के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। स्पेस एक्स क्या है एक तरीके से, इसको मैं और थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, जूम इन।
तो स्पेस एक्स जो मिशन है वो स्पेस एक्स कहाँ का है आपको पता होना चाहिए। एक तरीके से स्पेस एक्स एक प्राइवेट कंपनी है। क्लियर हो गया। किसकी कंपनी है? एलॉन मस्क की। एलॉन मस्क की, मिस्टर मस्क जी की ये है कंपनी है, आपको पता होगा। ये कि प्राइवेट है, तो इन्हीं के द्वारा ये फर्स्ट टाइम ये लॉन्च किया गया। यहाँ पे पहली बार become the first private company to launch the people into orbit. तो ये वर्ल्ड की पहली ऐसी प्राइवेट कंपनी बन चुकी है जिन्होंने, अ, पीपल्स को, पीपल को लॉन्च किया है ऑर्बिट में, मतलब लोगों को ऑर्बिट तक, स्पेस तक लेके जाने वाली पहली प्राइवेट कंपनी बन गई है। तो ये लैंडमार्क मिशन है, ये आपको याद रखना है, डिटेल में इसको याद रखना है, काफ़ी अच्छा हो जाता है। इसके पहले कि क्या करता था ये, एक तरीके से ये अमेरिकन की है, ये आपको पता होना चाहिए कि अमेरिका के अंदर देखिए जनरल सी चीज़ है, अ, यूएस जो होता था, यूएस हेल्प लेता था, अ, दूसरों दूसरों कंट्रीज़ के अंदर मिशन में, अ, बाहर इस इंटरनेशनल स्पेस जो स्टेशन है उनको पहुंचाने के लिए। लेकिन अब इनकी खुद की प्राइवेट कंपनी है, एक तरीके से, अ, एलॉन मस्क की है, अ, यूएस की कंपनी है, तो वो उस तरीके से जब वर्क कर रही थी उन्हें काफ़ी ज़्यादा फायदा हो रहा है। और इन्होंने बताया, प्रेसिडेंट ने कहा है Musk, mister Musk mom he called one of the great brain, इन्होंने ग्रेट ब्रेन आपसे नवाजा है। तो एक बहुत ज़्यादा इनके पास ब्रेन है, ये सारी चीज़ें, मतलब बहुत बुद्धिमान है इस तरीके से कह रहे हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें जिसको आपको याद रखना है। देखिए आर्टिकल के अंदर ये फर्स्ट पेज है, इसके अंदर काफ़ी कोई भी इंपॉर्टेंट इस तरीके से आर्टिकल नहीं है जो हमको डिस्कस करना चाहिए। हम डिस्कस करेंगे पेज नंबर सेकंड के अंदर article phantom called the line of actual control, इसको हम देखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। इसमें से जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे उसको हम निकालेंगे। एलएसी से रि-, अ, रिगार्डिंग जो भी इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट्स हुए हैं, देखिए यहाँ पे डिस्कस किया गया है इंडिया और चाइना के बीच में जो टोटल फाइव एग्रीमेंट्स हुए हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे, वो कब कब हुए हैं, कि ये वही सारी चीज़ इसके अंदर पूरे आर्टिकल के अंदर डिस्कस की गई, तो उसको हम देखेंगे। देन हम देखेंगे universal basic income programme in India. तो इंडिया के अंदर क्या किस तरीके से यूनिवर्सल बेसिक इंडिया मतलब इनकम प्रोग्राम है इंडिया के अंदर किस तरीके चलेगा, क्या होगा, और वर्ल्ड में इस तरीके से क्या चीज़ें निकल के आ रही हैं, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। देन फाइनली हम मूव करेंगे अपने, आ, आगे। देखिए लास्ट पेज में आप पहुँचेंगे तो यहाँ पे आपको ये एक अच्छी इंफॉर्मेशन है जिसको आप एक बार देख सकते हैं। हम एक बार फटाफट इसको देख लेते हैं। Rare scorpion fish found in the Gulf of Mannar. तो गल्फ ऑफ मन्नार में रेयर एक तरीके से स्पीस ये स्कॉर्पियन फिश जो है मिली है, तो इसको आपको पता होना चाहिए गल्फ ऑफ मन्नार के अंदर। तो गल्फ ऑफ मन्नार कहाँ है ये भी आपको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो discovered alive in Indian water for the first time, पहली बार इंडियन वाटर के अंदर पहली बार ये देखा गया है। ये न्यूरोटॉक्सिक है, ये आपको याद रखना होगा।
न्यूरोटॉक्सिक, न्यूरोटॉक्सिक वेनम। तो एक तरीके से central marine fisheries research institute C M F R I के द्वारा इसको रिसर्च किया गया है, इसको आपको पता होना चाहिए। जनरली ये क्या करती है, इसकी जो अब मैं बात करता हूँ विशेषता के बारे में कि इसकी क्या एक विशेषता है, तो आपको पता होना चाहिए ये कलर चेंज कर लेती है। मतलब ये जो अपना कलर है बहुत तेज़ी से चेंज कर लेती है, within a four, three to four second ये जो है फिश क्या करती है अपना कलर चेंज कर लेती है, वाइट से मॉटल्ड ब्लैक कलर में चेंज हो सकती है। इस तरीके से इन्होंने बताया गया, ये सारी चीज़ें इसकी फैसिलिटीज़, मतलब इस तरीके से फैसिलिटीज़ बताई गई हैं। अब देखिए न्यूरोटॉक्सिक क्या होता है आपको पता होना चाहिए। When the spine, uh, pierce and when the spine pierce an individual the venom gets injected immediately and it can be extremely painful. एक तरीके से आपको समझना है कि इसका जो स्पाइन रहता है तो जब ये पियर्स करता है अब बॉडी के अंदर, देखिए ये जो इसका स्पाइन है, ये मैं इसकी फिगर भी और अच्छे से दिखाऊंगा आपको। तो जो स्कॉर, अ, स्कॉर्पियन फिश का पी-, अगर आपके बॉडी के अंदर एक तरीके से टच हो गया तो वो क्या होगा, इंजेक्ट हो जाएगा, मतलब एक तरीके से वेनम जो है अंदर बॉडी के अंदर इंजेक्ट हो जाएगा और उसकी वजह से बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम पेनफुल की कंडीशन देखने को मिल सकती है। अब देखिए, अ, पियर्स का मतलब एक तरीके से किसी चीज़ के अंदर छेदना होता है, होल करना। जैसे आप ईयर पियर्स करवाते हैं, कान, कान वो होता है, नाक होता है, अक्सर आप लोगों ने देखा होगा, तो वही इसे कहते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए, इसको हम आगे, आ, देखेंगे भी अपने hand WRITTEN NOTES की मदद से भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं hand WRITTEN NOTES की मदद से आर्टिकल्स को डिस्कशन करना। देखिए पहला आर्टिकल है हमारा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। इसके अं-, अंदर आपको पता होना चाहिए सबसे पहले कि जॉनसन लाइन क्या है। जॉनसन लाइन हमने डिस्कस किया हुआ है, तो अगर आप लोगों ने प्रीवियस आर्टिकल्स नहीं देखे हैं तो एक बार जरूर जाके देखिए। जिसको इंडिया मानता है 1865 के अंदर ये साइन हुआ था, ये आपको पता होना चाहिए। इंडिया इसे रेक्टिफाई करता है, इसे मानता है। चाइना मैकडोनल्ड लाइन को मानता है जो कि 1893 में खींची गई थी, चाइना, चाइना तो इसे ही मानता है, ये आपको पता होना चाहिए। इनके बीच में 5 ट्रीटीज साइन की गई है, आगे हम देखेंगे वो कौन-कौन सी ट्रीटीज़ हैं, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, इसलिए मैंने थोड़ा सा अलग रख दिया इसको। अब देखिए पांचों ट्रीटी को आपको एक साथ याद रखना है, अलग-अलग बिल्कुल याद नहीं रखना है, एक साथ हो चीज़ों को आप कंपेयर कर लीजिए, तैयार कर लीजिए। इसके बाद आपका इंडिया चाइना रिलेशनशिप में ही आपके एक कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट जुड़ते जाएंगे। देखिए धीरे धीरे जो इंडिया चाइना रिलेशनशिप है, एक मॉडल आपका तैयार हो जाएगा, एक माइंड मैप तैयार हो जाएगा। कभी आपको डिस्कशन करना होगा, कभी कुछ भी चीज़ें आ गई तो आप एक साथ ही सारी चीज़ों को लिख सकते हैं। जैसे कि 1993 की मैं बात करता हूँ तो 1993 के अंदर क्या हुआ था, यहाँ पे आपको समझना है maintenance of peace and tranquillity along LAC. तो एलएसी के जो हमारे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है उसके अंदर जो पीस स्टैब्लिश करना, ट्रैंक्विलिटी अलोंग द एलएसी, ये बात की गई थी 1993 के अंदर। फिर 1996 में क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए, confidence building measure in military field along LAC. तो कॉन्फिडेंस फील्ड, अ, जो है यहाँ पे बात की जा रही थी मिलिट्री के बीच की हम एक दूसरे के ऊपर कॉन्फिडेंस रखेंगे, अ, विश्वास रखेंगे और मिलिट्री फील्ड को अलोंग एलएसी, ये बात की। फिर 2005 आता है, 2005 में क्या होता है वो हम देखते हैं, protocol on the confidence mod-, uh, modalities of Confidence measure along LAC. तो प्रोटोकॉल एक तरीके से होता है 2005 के अंदर, इसको याद रखना है। देन 2012 के अंदर क्या होता है, establishment of the working mechanism. एक वर्किंग मैकेनिज्म को हम इस्टेब्लिश करते हैं जहां पे सारे डिसीजन लिए जाएंगे, इंडिया चाइना बॉर्डर से रिलेटेड, अफेयर से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं वो हम डिस्कस करेंगे। देन होता है हमारा 2013 में आता है border defence cooperation agreement sign होता है 2013 के अंदर। क्या साइन होता है, बॉर्डर डिफेंस कॉपरेशन एग्रीमेंट। तो ये आपको याद रखना है। तो ये आर्टिकल के अंदर मेनली जो बातें हो रही हैं वो आपको समझना जरूरी है। आर्टिकल्स के अंदर बताया जा रहा है कि क्या हम इन सारी चीज़ों को मान रहे हैं या नहीं। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो हमने maintenance of peace tranquillity along with LAC किया था उसको हम नहीं मान रहे हैं, एन 1996 को चाइना फॉलो नहीं कर रहा है। अब यहाँ पे इन्होंने क्या है, इसके बहुत सारे इन्होंने, अ, फ्लॉज बताए हैं, बहुत सारी इसमें कमियां बताई हैं कि किस तरीके से। एक एग्जांपल मैं बता देता हूँ, ये एक लाइन है एलएसी है, तो ये अब डिफाइन नहीं कि पर्टिकुलर एलएसी यहीं से गुजरती है। चाइना बोल रहा है कि वो चीज़ यहाँ से है, अब उसको चाइना क्या कर रहा है, एक्सट्रीमली बढ़ा रहा है धीरे धीरे करके, 10 किलोमीटर का जो एरिया है वो बढ़ा रहा है। लेकिन यहाँ पे बोल रहे हैं एलएसी के लोग हम पीस मेंटेन करके रखेंगे, एक दूसरे के ऊपर हस्तक्षेप नहीं करेंगे, कोई प्रोटोकॉल को मेंटेन करके रखेंगे, सारे कॉन्फिडेंस मेजर रखेंगे अलोंग एलएसी। लेकिन एलएसी लाइन ही जो है अच्छी तरीके से डिफाइन नहीं हो पा रही है। चाइना कहीं इसको इधर पुश कर रहा है, इंडिया यहाँ बोल रहा है कि यहाँ है, ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम्स यहाँ पर निकल के आ रही हैं। तो ये इसके ऊपर क्या मेजर्स उठाने चाहिए वो अभी भी चल रहा है, देखिए क्या हो सकता है वो सारी चीज़ें डिस्कस की जा रही हैं। तो यही सारी चीज़ें बात की जा रही कि अभी हमें ज़रूरत है कि हम एक इस तरीके से चीज़ों को ट्रांसपेरेंट वे में लेके आएं, एक बिल्कुल एक्चुअल में ऐसा ना हो कि किसी भी चीज़ को अटका के रख दिया जाए। जैसे पहले के जितने भी एग्रीमेंट थे वहाँ पे सारी चीज़ों को अटका के रख दिया गया था कि यार आधी आधी चीज़ों में बात कर रहे थे पर फुली तरीके से कोई भी चीज़ नहीं हो रही थी। तो यहाँ पे कोई भी अगर कोई भी चीज़ इस तरीके से होती है गवर्नेंस, यहाँ पे ये चीज़ दिखाती है कि किस तरीके से डिले हो रही है सारी चीज़ें। तो हमें इन सारी चीज़ों को ध्यान पे रखना है और आगे जो भी हम मेजर्स उठाएं वहां पर बिल्कुल ट्रांसपेरेंट और इफेक्टिवली होना बहुत ज़रूरी है कि कोई भी चीज़ सॉर्ट आउट हो सके। देखिए जो नेक्स्ट आर्टिकल था हमारा वो है यूनिवर्सल बेसिक इनकम से रिलेटेड। इंडिया के अंदर यूबीआई दैट मीन यूनिवर्सल बेसिक इनकम का क्या मतलब है आपको ये समझना होगा। Provides everyone minimum living wages, तो जीने के लिए एक जो मिनिमम वेज की जरूरत पड़ती है, मिनिमम पैसों की जरूरत होती है, या फिर वो चाहे एम्प्लॉयड हो या फिर अनएम्प्लॉयड हो, वो दोनों को दिया जाएगा। तो ये यहाँ पे बताया जा रहा है। यूबीआई की अगर मैं बात करता हूँ, job loss due to the technological intervention effective poverty on eradication. तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जिस जॉब की लॉसेस हो रही हैं बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी के इंटरवेंशन की वजह से, उसको इफेक्टिवली मैनेज करने के लिए ये चीज़ लेके आया जाए। यूनिवर्सल बेसिक इनकम, जो सबको एक तरीके से सबको इतनी इनकम तो मिलनी चाहिए जिससे वो खाना पीना अपना ये सारी चीज़ें इंश्योर कर सके।
इफेक्टिवली पॉवर्टी इरेडिकेशन की यहाँ से क्या किया जा सके कि पॉवर्टी जो है यहाँ पे खत्म की जाए, ये एक बहुत बड़ा मेजर स्टेप होगा जिस तरीके से गरीबी जो है इंडिया से हटाई जा सकती है, तो इसको आपको याद रखना है। 2016-17 में इकोनॉमिक सर्वे और इंडियन मॉनेटरी फंड आईएमएफ के अंदर यहाँ पे क्वासी बेसिक इनकम स्कीम्स के बारे में बात की जा रही थी, तो इसको भी आप कहीं पे भी नोट डाउन कर सकते हैं और कोट कर सकते हैं अपने आंसर के अंदर। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये चीज़ हो जाती है। क्लियर? चलिए, आईएमएफ ने यहाँ पे प्रोजेक्ट किया, आपको याद रखना है क्या प्रोजेक्ट किया है, ग्लोबल ग्रोथ। देखिए ग्लोबल ग्रोथ, अ, 2020 में 3% रहेगी, the worst since great depression. Great depression की वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा नीचे जाने को दिख रही है, जो कि 3% है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा जो ग्लोबली एक तरीके से कह सकते हैं जॉब जो है लॉस होंगी बहुत ज़्यादा बड़े पैमाने में। लेकिन वहीं पे इंडिया का जो प्रोजेक्टेड है वो कितना है, 1.9% इंडिया का प्रोजेक्टेड है, तो इसको भी आपको याद रखना है। इंडिया के अंदर जो ये बताया जा रहा है प्रोजेक्टेड, अ, जो, अ, 1.9% जो ग्रोथ है, इसकी वजह से क्या देखने को मिलेगा, इसकी वजह से देखने को मिलेगा और ज़्यादा डिप्रेशन इंडिया के अंदर, और ज़्यादा प्रॉब्लम्स, और ज़्यादा जॉब लॉसेस देखने को मिलेंगी। तो जो यूबीआई है, यूनिवर्सल बेसिक इनकम है, ये एक बहुत बड़ा रोल यहाँ पे प्ले कर सकता है, क्योंकि देखिए अगर जॉब लॉसेस होती हैं तो अल्टीमेटली क्या होगा, अनएम्प्लॉयमेंट लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा बेसिस में बढ़ जाएगी, और मे बी पॉसिबल कि जो हम टारगेट रखते हैं तो टारगेट तो बहुत दूर, दूर की बात है। 2013 का जो नो पॉवर्टी का जो हमारा टारगेट है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, वो टारगेट तो बहुत दूर की बात है, गोल तो बहुत दूर की बात है। हम यहाँ पे, यहाँ पे एक तरीके से तो अल्टीमेटली इन सभी चीज़ों से क्या हो कि हम और ज़्यादा पॉवर्टी की तरफ ब-, अ, जो है जाती आएगा और इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा गरीबी और भूखमरी की कंडीशन पैदा हो सकती है। तो यहाँ पे यूबीआई का एक बहुत बड़ा रोल बताया जा रहा है कि यूनिवर्सल जो बेसिक इनकम है, यहाँ पे, अ, जो बात की जा रही है कि ये जो है इन सारी चीज़ों से हमें बाहर लेके आ सकता है। देखिए नेक्स्ट आर्टिकल क्या है, एक छोटा सा आर्टिकल था, इसको आप एक बार देख लीजिए। US president Trump call for expansion of G seven, तो छोटा सा आर्टिकल दिया हुआ था इसलिए हम इसको डिस्कस कर रहे हैं। Postpone meeting of G seven, G seven की जो मीटिंग इसको पोस्टपोन कर रहा है। India, Russia, Australia, South Korea को इसमें, अ, पार्ट होने का ये बात कर रहा है कि इनको भी इसके अंदर ऐड किया जाए। तो मे बी पॉसिबल इसके अंदर आगे जब आर्टिकल आएगा तो हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे, इसके रिलेवेंस क्या है, इंडिया के लिए कितन क्यों इंपॉर्टेंट है और क्या इससे फ़ायदे हो सकते हैं, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे आगे आर्टिकल्स के अंदर। अभी जस्ट आपको ये छोटी सी इंफॉर्मेशन याद रखनी है जिससे आप एक माइंड मैप तैयार करते हुए चले। साइक्लोन की बात की जा रही है, देखिए साइक्लोन काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
यहाँ पे आपको सब, अ, समझना है कि साइक्लोन की वजह से किस तरीके से कंडीशन जो है यहाँ पे मानसून की कंडीशन डिपेंड करती है वो हम देखते हैं। जैसे सपोज अगर साइक्लोन वीक रहता है या फिर लोअर इंटेंसिटी का रहता है तो सोर्स ऑफ मॉइस्चर बताया जा रहा है। ये क्या है, सोर्स ऑफ मॉइस्चर। अगर वीक रहेगा, सपोज, अ, साइक्लोन वीक है, अ, ये मैंने आपसे बात करी, ये इंडियन ओशन का रीजन है, तो यहाँ पे साइक्लोन आया सपोज, तो यहाँ पे साइक्लोन आने की वजह से क्या होगा, ये वीक साइक्लोन है। अब ये साइक्लोन वीक है तो क्या होगा, यही तक रह जाएगा, लेकिन अगर साइक्लोन बहुत तेजी से दूर भाग जाएगा तो यहाँ पे जब भी ये, स-, अ, मतलब एक तरीके से लो इंटेंसिटी का साइक्लोन आता है तो उसकी वजह से पॉजिटिव इफेक्ट देखने को मिलता है। मानसून हमारे यहाँ पे इंडिया में जल्दी आता है और अच्छे से आता है, क्योंकि जनरली हम देखते हैं कंडीशन क्या रहती है, माइनस, अ, ट्वेंटी सेवन से कम टेम्परेचर होना चाहिए और मॉइस्चर की कंडीशन होना चाहिए एक साइक्लोन के लिए। लेकिन अगर यहीं पे हायर इंटेंसिटी से आता है साइक्लोन तो क्या होगा, सोर्स ऑफ द मॉइस्चर जो है रिड्यूस हो जाएगा, जो मॉइस्चर का जो सोर्स है वो रिड्यूस हो जाएगा, क्योंकि साइक्लोन जो है दूसरी जगह दूर तक जा सकता है, जो negative effect of the monsoon देखने को मिलेगा। तो यही सारी चीज़ें थी इस आर्टिकल के अंदर। अब ये थोड़ा सा हम डिस्कस करते हैं इसको पेपर से। तो यहाँ पे आप the Hindu में देख पा रहे होंगे cyclone brewing in Arabian Sea. तो अरेबियन सी की तरफ ये, अ, पहुँच रहा है। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट में भी पॉसिबल कि ये 3 जून तक, अ, जो है महाराष्ट्र की तरफ, यहाँ पे गुजरात महाराष्ट्र में जो है तो वहाँ पे हिट कर सकता है। तो यही सारी चीज़ें बताई जा रही हैं। तो देखिए एक आपको मैं एक होमवर्क देता हूँ, रोज़ अब मैं कोशिश करूँगा इस तरीके से एक होमवर्क देने की। तो आपको क्या करना है, साइक्लोन वाला टॉपिक को तैयार करना है, ठीक है। तो जो लोग अगर तैयार कर लेते हैं तो वो अगले दिन कमेंट सेक्शन में लिखना है कि कौन सा टॉपिक मैंने दिया था, वो टॉपिक और उसके सामने लिखना है कि उन्होंने तैयार कर लिया है। तो आपको क्या करना होगा, साइक्लोन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन करंट से रिलेटेड होगा उसको आपको देखना है। देखिए हमने काफ़ी डिस्कस किया, साइक्लोन अम्फान भी आया था और रिसेंटली अभी ये बताया जा रहा है, देखिए दो दो साइक्लोन हो गए यहाँ पे, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है किस तरीके से नेमिंग की जाती है और ये क्या कंडीशन रहती है। आपको एनसीईआरटी और जहाँ से भी मटेरियल से मिले आपको ये निकाल के इसको रीड करना है। साइक्लोन का नोट्स आपके तैयार होने चाहिए। आप चाहें तो हमको शेयर कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप के अंदर, अ, या फिर डायरेक्टली आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, या फिर ईमेल आप कर सकते हैं, स-, अ, स्टडी टाइम ये कर सकते हैं, study time seven one seven at the rate Gmail dot com. तो यहाँ पे भी कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ें आप हमें ईमेल कर सकते हैं, यहाँ पे आप हमें भेज सकते हैं कि जो भी आप चाहें कि आप, अ, ऐसा चाहते हैं कि ये चीज़ हम लोग पढ़ाएं, या फिर आपके जो नोट्स हो सकते हैं, आपके जो, जो आप लोगों ने तैयार किए हैं कि किस तरीके से नोट्स हैं, क्या ये नोट्स सही बन रहे हैं या गलत बन रहे हैं, ये सारी चीज़ें आप हमें बता सकते हैं, वो सारी चीज़ें आपकी चेक की जा सकती है यहाँ पे, तो आप हमसे शेयर ज़रूर कर सकते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं हम नेक्स्ट आर्टिकल की ओर।
ये the Hindu के लास्ट पेज में था, इसको हमने डिस्कस कर लिया था। इस बार फिर देखते हैं alive in the Indian Indian waters के अंदर रेयर स्कॉर्पियन फ़िश जो है गल्फ ऑफ मन्नार में पाई गई है। तो आपको गल्फ ऑफ मन्नार सबसे पहले पता होना चाहिए। अब ये तो हमने डिस्कस कर लिया था। न्यूरोटॉक्सिक क्या होता है, when the spine pierce, pierce मतलब होल करना होता है। In individual venom gets injected immediately and it can be extremely painful. अगर वो टच में आ जाती है आपके और जो उसका उसका स्पाइन है वो आपके बॉडी से टच हो जाता है तो वो आपको क्या कर देगी, जिस तरीके से डंक मारना होता है ना, डंक मारते हैं, सांप हो गया, एक तरीके से बिच्छू हो गया, तो वही जो पतला स्पाइन होता है वो होल कर देगी। उस स्पाइन में आपके अंदर जो है यहाँ पे एक जो पियर्स कर देगी, स्पाइन में नहीं, उसकी स्पाइन में ये चीज़ रहती है, स्पाइन में उसके क्या पाया जाता है, न्यूरोटॉक्सिक पाया जाता है। तो ये जो है इंजेक्टली हो जाएगा, द वेनोम जो न्यूरोटॉक्सिक जो है वेनोम जो है उसके यहाँ पाए जो इंजेक्ट कर देगा, और इसके से बहुत ज़्यादा पेन देखने को, पेनफुल जो है कंडीशन देखने को मिल सकती है। अब देखिए ये है गल्फ ऑफ मन्नार, इंडिया और श्रीलंका के बीच में यहाँ पे जो एरिया है इसे हम कहते हैं गल्फ ऑफ मन्नार। तो ये आपको पता होना चाहिए। ये जो लोकेशन यहाँ पे भी हमारी कवर हो रही है, ये एक फिश है जो आप इसको देख सकते हैं, ये अपना कलर चेंज करती है, तो इसको आप ध्यान से देख लीजिए। ये जो है ये टच हो जाती है इसके रीढ़ की हड्डी जिसे आप कहते हैं, ये एक तरीके से ये अगर आपके बॉडी में चली गई तो ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ सकता है। तो यही सारी चीज़ें डिस्कस की जा रही हैं, इसको आप एक बार माइंड में जमा लीजिए बहुत अच्छी तरीके से, जिससे आपका सारी चीज़ें क्लियर हो जाएं। कभी भी एग्जाम में पूछा जाए तो आप उसका आंसर जरूर से दे सकें। So thank you very much for the discussion. आज का लेक्चर यहीं तक है और pib सेशन जरूर से देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है आज का रहने वाला, बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही शानदार न्यूज़ आई है, तो जरूर से इसको देखना है आपको। और जो mcq का सेशन में शाम को पाँच से साढ़े पाँच या छः बजे तक के बीच में लेके आऊँगा, तो उसको जरूर से फॉलो करना है। और बहुत इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS की न्यूज़ और बहुत सारी चीज़ें हमने वहाँ पर डिस्कस की हैं, तो इन सारी चीज़ों को आपको देखना है, एनालाइज करना है, आंसर देना है, देन आगे बढ़ना है। तो अगर आप ये दो से तीन चीज़ें भी करते हैं, आपका CURRENT AFFAIRS के अंदर एक पॉइंट भी नहीं छूटेगा, सारी चीज़ें क्लियर क्रिस्टल क्लियर होती जाएंगी। बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इन सारी चीज़ों को आपको फॉलो करना। So thank you very much for the discussion. Lecture को शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और फटाफट एक जगह हर एक जगह इसको फैला दीजिए। Thank you very much for the discussion.